क्या आप जानते हैं शराब का अविश्कार किस ने किया था? चलिए हम आपको बताते हैं कि शराब किस ने बनाई जाए? शराब को सर्व प्रथम कब प्रयोग किया गया इस बारे में इंसान को कोई जानकारी नहीं है क्योंकि जहां तक इंसान इतिहास में जहांक सकता है वहां तक शराब पहले से ही प्रचलन में रही है इसके सेवन की जानकारी महाभारत काल में भी मिलती है मिले साक्षियों के आधार पर जो भी जानकारी मिलती है उसके अनुसार अंदाजा लगाया जा सकता है कि शराब का सेवन पाँच हजार वर्ष से भी पूर्व से किया जाता रहा है यद्दपी इसका इतिहास इससे भी पुराना है इस नशीले तरल पदार्थ ने प्राचीन काल से ही समाज में अपनी उपस्थिती दर्ज करवाई है यात तत्यों में पाया गया है कि शराब की खोज सर्व प्रथम अंगूर के प्रयोग से हुई थी तथा आज भी अंगूर से बनी शराब प्रचलन में है अंगूरों से इस नशीले तरल पदार्थ की प्राप्ती का तरीका किसने खोजा इसके लिए किसी एक इनसान का नाम नहीं लिया जा सकता क्योंकि इसके कोई ठोस परिणाम नहीं मिलते त्फल तहा पूरी प्राचीन मानविय सभ्यता को शराब की खोज का श्रे दिया जाता है क्योंकि प्राचीन काल में नशीले वानस्पती पदार्थों का प्रयोग करते करते इंसान ने शराब खोज ली थे ऐसे ही और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेर करें थेंक्यू